आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
DNA having radiolabeled thymine is allowed to replicate in a medium having non-radioactive thymine. After three generation, radiolabeled thymine shall be present in. पूछा गया है कि डीएनए रेप्लिकेशन में क्या होता है कि एक थायमीन दिया जाता है जो कि रेडियो लेबल है और एक थायमीन ऐसा दिया जाता है जो कि क्या है, नॉन रेडियो एक्टिव है, जिसे हम लोग स्मॉल टी या फिर हम लोग टी जीरो से रिप्रेजेंट करते हैं और उसका कलर जो है वो होता है ग्रीन। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हमें जो चीज़ पता है वो होता है कि डीएनए सेगमेंट जो है वो बेसिकली जब प्रोड्यूस होते हैं तो वो सेमी कंजर्वेटिव नेचर के होते हैं, यानी एक होता है पेरेंटल का और दूसरा स्ट्रैंड होता है जो कि न्यू स्ट्रैंड होते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर रेडियो लेबल थायमीन जो है वो एक स्ट्रैंड में पाए जाएंगे और नॉन रेडियो एक्टिव दूसरे स्ट्रैंड में। इसी तरीके से अगर हम लोग जनरेशन वन कराते हैं तो वहां से भी दोनों स्ट्रैंड्स जो हैं वो अलग-अलग हो जाएंगे और अलग-अलग होने के वजह से क्या होता है कि न्यू स्ट्रैंड और नॉन रेडियो एक्टिव और रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जो हैं वो भी पाए जाएंगे। जहाँ पे नॉन रेडियो एक्टिव है वहां से क्या प्रोड्यूस होगा, एक रेडियो एक्टिव जनरेशन, और जहाँ पे नहीं है रेडियो एक्टिव जनरेशन वहां से क्या होगा कि नॉन रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो है वो प्रोड्यूस होंगे। और इसी तरीके से जनरेशन आफ्टर जनरेशन ये चीज़ जो है वो चलता रहेगा। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि एक जनरेशन में अगर फर्स्ट जनरेशन में एक रेडियो एक्टिव है तो सेकेंड जनरेशन में रेडियो एक्टिव का जो परसेंटेज है वो क्या होगा, वो निल भी हो सकता है। और थर्ड जनरेशन में अगर हम लोग देखें तो जो रेडियो एक्टिव परसेंटेज है वो फिर से वन रेडियो एक्टिव स्ट्रैंड जो है या फिर वन रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल जो है वो पाया जाता है। तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि आफ्टर थ्री जनरेशन कितने सारे रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल पाए जाएंगे थायमीन के। तो बेसिकली तीन मॉलिक्यूल जो है रेडियो एक्टिव कंडीशन में पाए जाएंगे जो कि थायमीन के होंगे, क्योंकि रेप्लिकेशन पहले से ही हम लोग बता रहे हैं कि ये सेमी कंजर्वेटिव होता है और सेमी कंजर्वेटिव होने की वजह से एक पेरेंटल स्ट्रैंड होता है और एक न्यू स्ट्रैंड जो है वो पाया जाता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।